कोई सवाल उठाते हैं, करते हैं धर्म से चाहे पार्टी से, तो मैं समझता हूँ कि उनकी सोच में कहीं न कहीं घटियापन है। न ये पार्टी का है, न कोई धर्म का है, न कोई जात का है, ये सबके लिए है। बिना योग के कोई भी जीव जीवित नहीं रह सकता, स्वस्थ नहीं रह सकता।
नमस्कार, मैं हूं राजन कुमार, आप देख रहे हैं न्यूज पीआर। जीतन राम मांझी महागठबंधन से अलग होने के बाद आखिर अपना गुस्सा और भड़ास किस पर निकाल रहे हैं? मांझी ने किसे कहा कि उनकी सोच गंदी है, सोच घटिया है। आज योग दिवस है, बिहार की राजनीति के कई नेता मंत्री योग मना रहे, योग दिवस मना रहे। योग दिवस के मौके पर तरह तरह की बातें निकलकर सामने आ रही है। योग पर टिप्पा टिप्पणी नहीं किया जा रहा, लेकिन जीतन राम मांझी का गुस्सा आज देखने को मिला। जब जीतन राम मांझी से पूछा गया योग पर तो उन्होंने सही ढंग से समझाया कि योग सभी को करना चाहिए स्वास्थ्य लाभ के लिए, लेकिन मांझी ने गुस्से में किसे क्या कुछ कहा, जरा सुनिए।
क्या कहेंगे?
देखिए, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर संसार के सभी जीवों को हम शुभकामना देते हैं। बिना योग के कोई भी जीव जीवित नहीं रह सकता, स्वस्थ नहीं रह सकता। और हिंदुस्तान आज नहीं, प्राचीन काल से ही योग के दिशा में गुरु बनते रहा है, गुरुत्व किया है। और आज के संदर्भ में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का या अंतर्राष्ट्रीय दर्जा देने का श्रेय भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी को और योग गुरु रामदेव बाबा को जाता है। और इस बहाने आज भारत के लोग तो लाभ ले ही रहे हैं, संसार के सब लोग आज लाभ ले रहे हैं, क्योंकि बिना योग के निरोग रह नहीं सकता। इसलिए योग का महत्व है। और आज इस इक्कीसवीं शताब्दी में जब प्रदूषण के मार से हम मार सह रहे हैं, तो ऐसी परिस्थिति में योग ही एक ऐसी विधा है जिसके कारण हम स्वस्थ रह सकते हैं। इसलिए आज योग जो दिवस है, अंतर्राष्ट्रीय दिवस है, इस अवसर पर हम सबको बधाई देते हैं, सबको शुभकामना देते हैं।
समाजवादी पार्टी के एक नेता की तरफ से भी हुई थी, इस तरह की चीज़ें होती है, उसको आप कैसे देखते हैं?
अगर कोई सवाल उठाते हैं, करते हैं धर्म से चाहे पार्टी से, तो मैं समझता हूँ कि उनकी सोच में कहीं न कहीं घटियापन है, जिसके चलते वैसा करते हैं। न ये पार्टी का है, न कोई धर्म का है, न कोई जात का है, ये सबके लिए है।
पशु पक्षी भी योग करते हैं, अगर आप देखिए तो आदमी तो आदमी है। और आज देखते होंगे कि हम लोग भी देखते हैं कि सड़कों पर रात में चार बजे के बाद लगता है कि आधी आबादी जाग करके लोग टहलना शुरू करते हैं और योग करते हैं। ये स्वास्थ्य के लिए बहुत बहुत आवश्यक है और आज ऐसा हो रहा है। इसलिए इसको धर्म से जोड़ना, पार्टी से जोड़ना उचित मैं नहीं समझता हूँ।